हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल की एक और नई वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो है प्राइवेसी से रिलेटेड। दोस्तों आपने देखा होगा कभी कभी आपके फ़ोन में गलती से sim card lock हो जाता है, तो उस लॉक को कैसे खोलना है मैं आज आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों कई बार sim card lock होना अगर आपने जानबूझकर लगाया और आपको उसका पिन पता है तब ये लॉक फ़ायदेमंद हो सकता है। कैसे फ़ायदेमंद हो सकता है? मान लीजिए आपका फ़ोन कहीं गिर जाता है, खो जाता है और स्विच ऑफ हो जाता है, तो जब भी किसी को ये फ़ोन मिलेगा तो वो आपका स्विच ऑन करेगा। स्विच ऑन करने के बाद उससे सिम का पिन मांगा जाएगा, वरना बिना पिन डाले वो फ़ोन काम ही नहीं करेगा। तो ये चीज़ फ़ायदेमंद भी है कि आपका फ़ोन कोई इस्तेमाल नहीं कर सकता है खो जाने पर। और नुकसान कब है कि कभी-कभी आपके घर में बच्चे sim card lock कर देते हैं और आपको तकलीफ़ होती है कि क्योंकि बच्चे पिन भूल जाते हैं और आपको फिर फ़ोन को दुकान पे या कहीं ले जाना पड़ता है इसे सही कराने के लिए। तो दोस्तों आप इस ट्रिक को देखते रहिए वीडियो को एंड तक और वीडियो को लाइक कर दीजिए। मैं आपको आज बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने सिम कार्ड को लॉक और अनलॉक दोनों एक साथ कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले आपको सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद अगर आपके पास रेडमी या कोई अदर डिवाइस है तो आपको ये सबसे ऊपर दिख रहा होगा एडिशनल सेटिंग्स, इसमें जाना है। एडिशनल सेटिंग्स के बाद प्राइवेसी में जाना है और वहाँ पर आपको sim card lock का ऑप्शन मिल जाएगा। लेकिन मेरे पास रियलमी का डिवाइस है तो वहाँ पर आपको सबसे ऊपर देखिए सिक्योरिटी का ऑप्शन दिख रहा होगा, सिक्योरिटी के ऑप्शन में जाना है। सिक्योरिटी में जाने के बाद यहाँ पर सबसे ऊपर आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा sim card lock का। sim card lock के अंदर जाना है। यहाँ पर दो सिम है मेरे फ़ोन में। आप जो भी सिम लॉक या अनलॉक करना चाहते हैं, जैसे मैं पहले लॉक करके दिखाऊंगा आपको कि कैसे लॉक होता है और कैसे अनलॉक होता है वो आपको बाद में बताऊँगा। जैसे मैं सिम 1 पर जाता हूँ, यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा है लॉक सिम कार्ड। यहाँ पर ये अभी ऑप्शन बंद है, इसको मैं चालू करूँगा। ऑन करते ही आपको ये इंटरफेस दिखेगा जिसमें सिम पिन लिखा हुआ है और नंबर का कीबोर्ड दिख रहा है। आपको यहाँ पर एक सेट कर लेना है सिम, और ध्यान रखना है दोस्तों पिन जो है वो 4 अंकों का ही सेट करना है। 4 अंकों से ज़्यादा या कम होगा तो पिन सेट नहीं होगा। तो मैं जैसे यहाँ पर एक पिन सेट कर लेता हूँ 1 2 3 4, 4 अंकों का, और ये ऊपर ओके का साइन आ रहा है, ओके कर देंगे हम यहाँ पर। अब ये देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है लॉक सिम कार्ड और ये ऑन हो चुका है। अब ये सिम कार्ड हमारा ऑन हो चुका है, लॉक हो चुका है। अब जब भी आप स्विच ऑफ करके फ़ोन को खोलेंगे, स्विच ऑफ करके जब फ़ोन को खोलेंगे तो यहाँ पर सिम कार्ड में पिन मांगेगा। तो जब मुझे पिन याद होगा तो मैं डाल दूंगा, अगर गलती से लग गया है तो फिर दिक्कत हो सकती है। तो इसमें आपको करना क्या है, सिम आपका बंद कैसे करना है आपको मैं बताता हूँ। सबसे पहले सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद वैसे ही फिर से वहीं पर जाना है जैसे मैं सिक्योरिटी में जा रहा हूँ। आप अदर डिवाइस में हैं तो एडिशनल सेटिंग और प्राइवेसी में जा सकते हैं। सिक्योरिटी में जाने के बाद यहाँ पर मैं sim card lock में फिर से जाता हूँ। सिम कार्ड लॉक में जाने के बाद मैंने सिम 1 को लॉक किया था, सिम 1 में जाता हूँ और यहाँ पर ये ऑप्शन ऑन है, इसको मैं बंद करने की कोशिश करता हूँ। बंद जैसे ही मैं करूँगा यहाँ पर फिर से मुझसे पिन मांग रहा है कि आपको बंद करना है तो पहले पिन बताओ जो आपने डाला था पहले। तो मैं यहाँ पर वही पिन डाल देता हूँ जो मैंने अभी लॉक करते टाइम डाला था।
1234 और यहाँ पर ऊपर ओके कर दूँगा। ओके करते ही मेरा ये देखिए ऑप्शन बंद हो गया है। अब ये मेरा सिम जो है अनलॉक हो चुका है। अब अगर मैं फ़ोन को स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करूँगा तो मुझसे पिन नहीं मांगा जाएगा, क्योंकि मेरा फ़ोन अनलॉक हो चुका है। तो दोस्तों ये थी फ़ोन को सिम को अनलॉक करने की और लॉक करने की विधि। आपको वीडियो कैसी लगी, वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ऑन कर लीजिए, क्योंकि ऐसी ही वीडियोज़ मैं आपके लिए लाता रहूँगा। Thank you.